आएए एक प्वेंट फॉटकम तो मैं चैनल दोस्तों आज हम करेंगे अनबॉक्सिंग अमारी न्यू एंटीवी साइकल गाण जो कि एक 21 गेयर साइकल है दोस्तों यह साइकल है लीडर साइकल की तरब से इसको ओपन करके चलिए देखते हैं हमारी साइकल को यह साइकल बाहर से और अंदर से काफी अच्छे से पैक होके आई है इस साइकल के साथ एक यह असेसरीज बॉक्स आया है वीडियो में आगे देखेंगे कि इसमें क्या है फ्रेंट्स चलिए अब इस न्यू साइकल को बॉक्स से बाहर निकालते हैं लीडर की इस साइकल काफी अच्छे से बबल रेप होके आई हुई है यह साइकल आपको मिलती है अब टू 85 तू 90 परसंट असेंबल कंडिशन में और इसकी असेंबली बड़ी ही आसान स्टेप्स में आप घर पे कर सकते हैं दोस्तों इसके असेसरीज बॉक्स को खुलते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या-क्या है सबसे पहला आइटम है यह बॉटल विद बॉटल गाड नॉमली अडर ब्रांट्स में आपको बॉटल इन बॉटल गाड अलग से लेना पड़ेगा लीडर आपको यह साइकल के साथ प्रवाइड करता है नेक्स आइटम है हमारा यह प्यू सीट पोस्ट और यह दो पैडल इस साइकल के सेलफ अमबली के लिए आपको यह टूल्स मिलते हैं और यह रिफलेक्टर्स जो की सेफ्टी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं Cette Erुक साथ मिलता है आपको यह साइकल का assembly guide, अगर cycle आप घर पे खुद assemble करना चाहते हैं, तो ये assembly guide आपके लिए काफी useful हो सकती है इसमें detail steps में बताया गया है कि आप इसको कैसे assemble कर सकते हैं, जो की वीडियो में आप देखेंगे भी side distance आपको यहाँ पे pre-fitted मिलते हैं इसे assembly के दोरान open करके cycle को easily खड़ा रख सकते हैं सबसे पहले इस cycle के front tires को निकाल लेते हैं और इसको fit कर लेते हैं यहाँ पे इन spacers को जो की transport के लिए provide किया गया है इसे निकाल लेते हैं wheel को fork में attach करके इसके दोनों तरफ के nuts कुट लगा देंगे और tight कर देंगे अब इसके handlebar की assembly करते हैं इस cycle में आपको threaded handlebars मिलते हैं इसको handle post में attach करने के बाद इससे allen key की help से अच्छे से tight कर लेते हैं अब इस pew seat को seat post में attach कर लेते हैं और इनके nuts को tight कर देते हैं इस paddles में थोड़ा सा grease supply करके दोनों paddles को install कर लेते हैं फ्रेंट्स फटा फट से इसकी wrapping को उतार लेते हैं और देखते हैं हमारी cycle को फ्रेंट्स ये cycle है leader की gladiator इस bottle holder को frame में fit कर लेते हैं अब इसके reflectors को भी install कर लेते हैं फ्रेंट्स हमारी installation process complete हो गई है चलिए फ्रेंट्स बात करते हैं अब इसके first impression की leader gladiator का ये sea green color काफी cool and attractive लग रहा है इनके badges और stickers का looks भी काफी अच्छा लग रहा है overall first look में ये cycle काफी appealing and attractive लग रही है इस cycle में आपको front में shocker and disc brakes मिलते हैं drive trend में shimano के 21 speed gears मिलते हैं front सी एक mtv category की 21 speed cycle है और इसका MRP है 9,750 rupees स्क्रीन पर दियेगे coupon code का यूज करके आप इस cycle को purchase कर सकते हैं और आपको discount मिल सकता है so friends आपने देखा एक बड़ी आसान स्टेस में हमने cycle को कैसे install कर लिया दोस्तों मैंने इसकी buying link description box में डाल दिये हैं पर आप चेक कर सकते हैं so coming videos में मैं अपना ride experience of cycle का detail review शेयर करूँगा so उसके लिए प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल comment करके मुझे बताईएगा कि आपको इसकी installation और first look कैसा लगा so friends stay safe, keep parenting, thanks for watching this video guys